नमस्कार प्यारे साथियों भारत के सबसे बड़े तेजी से ओनलाइन उबरते प्लेटफॉर्म वैसे उबरते क्या उबर चुका हैं बहुत बड़े लेवल पर डॉक्टर पंचोली सर की क्लासेस के अंदर मैं कोविंध मलविया एक बार फिर से हाजिर हूँ साथियों पढ़ते पढ़ते हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि हम कॉंपिटेशन एक्जाम की तयारी कर रहे हैं और कॉंपिटेशन में जो चीज वेटेज की हैं वो मैं वेटेज से बता रहा हूँ और जो चीज उपर से पढ़नी चाहिए वो उपर से बता रहा हूँ जैसा कि कल मैंने आपको जो है बैटल आफ हल्दी गाटी के बारे में बताया तो आज उसी से समंदित बहुत सारी चीजे हैं जो कल लिक्वानी बाकी रह गई थी उसके बारे में भी हम बात करेंगे ब्रीफ में थोड़ा सा ब्रीफिंग कर दू इस युद्ध को लेकर तो आप जानते होंगे कि हम आरेस प्री एक्जाम के एडवान्स में तयारी कर रहे हैं 2023 को लेकर हलाकि एडवान्स में तयारी करना समझदारी हैं तो क्योंकि हमें एक सही वक्त मिल जाता है तो इसी खातर हम एक बार फिर से आरेस प्री के पॉइंट अफ व्यू से हम मेवाड के इतिहास की चर्चा करना चाहते हैं जिसमें हमने लास्ट क्लास के अंदर महराना प्रताप सिंग जी के बारे में चर्चाए की थी महराना प्रताप सिंग आप तो जानते हैं आप क्या पूरी दुनिया जानती हैं कि वे कौन हैं प्रताप सिंग जी के समंदित हमने बहुत कुछ जाना था जैसे कि आप जानते हो कि उनके बड़े भाई उनके छोटे भाई जगमाल सिंग को उत्रादिकारी बनानी की कोशिश की गई थी लेकिन सरदारों ने उनका साथ दिया उन्होंने अपने तिलक समारों के अंदर जो है वह गोशना की थी कि जब तक मेवार को मुक्त नहीं करवा लेते तब तक थाली में भूजन नहीं करेंगे रेस में बिछोनों पर नहीं सोएंगे और इसी खातिर राना प्रताप सिंग जी ने जो है उनको मनाने के लिए अकबर ने चार दूत बेजे थे उन चारों दूतों में से जो मान सिंग कच्वा के साथ में मेवाडी सरदारों की मुलाकात हुई थी और वही मुलाकात जो है काफी भारी पड़ी थी तो इसी सिलसले में एक बहुत महा विनाशकारी युद्ध हुआ था जिसे हम बैटल ओफ हल्दी गाटी या हल्दी गाटी का युद्ध कह सकते हैं हम और उस हल्दी गाटी के युद्ध की एक एक बारी की जो है मैंने अपनी पूरी महनत के साथ में आपको 1576 वाले इस युद्ध के बारे में बताई थी जिसके सुरुवात खमनोर से होती हैं और खमनोर से होते होते ये युद्ध जो है अपने अंतिम पड़ाओं में रक्त तलाई और रक्त तलाई के बाद में हल्दी गाटी की तरफ प्रस्थान करता है इस युद्ध के अंदर आपने ये नोटिस किया कि हरावल दस्ते में मौझूद कृसंदास चुनडावत साहब जो है जो की सलंबर के ठाकुर साब थे वह लड़ते होए वीरगती को प्राप्थ हुए साथ में पठान हाकीम खासूर वीरगती को प्राप्थ हुए एके करके सारे मेवाडी सरदार और योध्धा जो है यहाँ पर वीरगती को प्राप्थ हुए थे और राणा प्रताप सिंग जी जब युद्ध के अंतिम पड़ाव के समय जब वो युद्ध छेतर में उत्रें तो उन्होंने अपने घोडे चेतक के माध्यम से एक ही वार में जो है वह हवा में ही लहराते हुए उन्होंने अपना घोडा चड़ा दिया था पांच हातियों के उपर और पांच हातियों को छलांग लगाते वक्त राणा प्रताप ने तलवार के एक ही वार से अलवर के जो पांच पीर जादे उन्हातियों पर बैठे हुए तो उनके मस्तक धर से अलग कर दिये साथ ही साथ एक ही तलवार के वार से हाती समान शरीर वाले बहलोल खान नाम के हबसी को उन्होंने परलोग भेज दिया था हबसी कहा जाता है कसाई को तो बहलोल खान नाम के हबसी जिसका आतंक बहुत जबरदस्त था बहलोल खान का उस बहलोल खान को परलोग बेज दिया था तलवार के एक ही वार से घोड़े समेत काट दिया था ऐसे थे हमारे एकलिंगनात के दीवान प्रताप सिंग जब अंतिम ख्षणों में उन्होंने अपना घोड़ा जो है वह मान सिंग के मरदाना हाती पर चड़ाया अपना चेतक तो ऐसे वक्त में मरदाना हाती की सुन में बंदे खंजर से जो है चेतक का पाउव कट गया था और उसके बाद में उनकी जगह पर लड़ाई की थी जो है बड़ी सादडी के ठाकूर जहला मान सिंग जी ने और जहला मान सिंग भी लड़ते लड़ते वीरगती को प्राप्त हो गए और उसके बाद में एक और लड़ाई अब जारी रहेगी और वो लड़ाई जो है वह जारी निस्चित तोर पे रहने वाली है क्योंकि आप अच्छी तरसे जानते हो कि हल्दी घाटी युद्ध में दोनों ही पक्ष जो चाहते थे वो नहीं हो पाया यानि अकबर चाहते थे कि राना प्रताप सिंग अधीन कर लिये जाए या युद्ध छेतर में मारे जाए और माराना प्रताप चाहते थे कि इस युद्ध के जरिये वे मेवाड को मुग्द कर वाले लेकिन दोनों ही पक्ष इस कार्य में नहीं पूर्ण कर पाए यानि लड़ाई तो जारी है खत्म होने का नाम नहीं लेगी चलिए इस लड़ाई के बाद क्या होता है ये हमारे लिए जानना जरूरी है देखिए साथ आपको ये भी बताया था कि हल्दी घाटी युद्ध के पस्चात में राणा प्रताब सो जो है वह बलीचा गाउं पहुँचे थे बलीचा गाउं वर्तमान में खमनोर रासमंद में है वहाँ पर पहुँचे और वहाँ पर चेतक का प्राणांत हुआ था चेतक की समाधी अगर पूछी जाए तो आप बहलोल सोरी चेतक की समाधी पूछी जाए तो आप बलीचा answer दे सकते हो क्योंकि एक महान गोडा है, प्रसिद्ध गोडा है तो निस्चित तोर पर यहां से सवाल बन सकता है मेन उधिश्य आप भूलिएगा मत हमारा मेन उधिश्य एक्जाम करेक्ट करना तो ऐसे ही कुछ points हम निकालेंगे और उसी के अधार पर हम competition करेक्ट करने की कोशिश करेंगे अगर ब्रीफ में और बताऊं तो बलीचा से राणा प्रताब जो है आवरगड पहुँच गए थे थोड़ा सा आगे वाले पेज में लिख लेता हूँ मैं देखिए राणा प्रताब जो है हल्दी घाटी के बाद में कहां पहुँचे बलीचा बलीचा से राणा प्रताब जो है आवरगड पहुँचे ये आवरगड वर्तमान में जाडोल के पास में उदैपूर जिले के अंदर मौजूद है यहाँ पर एक शिव मंदिर भी इन्होंने बनाया था लगबग चार महीने तक वे आवरगड में रुके रहें चार माहा तक उसके बाद में वहाँ से आवरगड से राणा प्रताब जो है वे आगए थे मायरा की गुफा में मायरा की गुफा में लगबग उन्होंने चार वर्ष बिताएं और मायरा की गुफा के बाद में राणा प्रताब का नेक्स जो ठेकाना था वह था चपन के जंगल ये चपन के जंगल जो है वरतमान में प्रताबगड वाला छित्र कहलाता है यहां पर भी लगबग दो से तीन साल उन्होंने गुजारे थे मायरा की गुफा वरतमान राजसमंद में है ये गुफा कैसी है मैं आपको इसके बारे में बताऊँगा जरूर राजसमंद जिले के अंदर है इस गुफा का एक मुख जो है वह राजसमंद हल्दी घाटी की तरफ खुलता है और दूसरा मुख जो है वह वरतमान में नात दौरा की तरफ खुलता है और ये अंदर से पूरा अरावली पहाड खोकला है कहते हैं कवदंतियों के अनुसार की इस गुफा का एक दौर ठेट अजमेर जाकर खुलता है आप अंदाजा लगा सकते ये गुफा कितनी भयानक है इस मायरा की गुफा में राणा प्रताप का सस्तरागार भी था इस मायरा की गुफा के अंदर राणा प्रताप मैं खुद जा चुका हूँ इस मायरा गुफा के द्वार तक हाला कि अंदर जाने की न तो परमीशन है न हिम्मत होती है किसी की भी अंदर एक छोटा सा हिंगलाज माता का मंदिर है उस मंदिर के अंदर हमेशा एक दिया टिम्टिमाता है दस फिट की दूरी से अंधेरा सुरू हो जाता है उसके बाद में 56 के जंगलों में राना प्रताप आए और 56 के जंगलों से राना प्रताप का नेक्स जो ठिकाना रहा वह रहा था जावर गुफा ये जावर गुफा वरतमान में जावर माइस के पास में है वरतमान जो नेशनल हाइवे है उसमें लगबग ये चार वर्स तक रुके रहे इस जावर गुफा को भी मैं देख चुका हूँ इसी में राना प्रताब जो है हमेशा सिवजी की तफस्या में लीन रहते थे यहाँ पर एक बड़ा खंडित शिवलिंग भी है जिसकी पूझा आप राना प्रताब किया करते थे इस जावर गुफा के अंदर आप कम से कम सो लोग बैठ सकते हैं और इसमें बैठने के बाद में रोड पे जो चल रही हलचल वह एक-एक हलचल नोटिस कर सकते हैं लेकिन रोड पे चल रहा हुआ कोई भी विक्ति इस गुफा के अंदर देख नहीं सकता कि क्या हो रहा है तो ऐसे ठिकाने राना प्रताब ने बना रखे थे जावर गुफा के बाद में उनका नेक्स जो पड़ाव रहा वे सीधा आगे थे चावंड में और अपना अंतिम समय जो है वह चावंड में बिताया और उसके बाद में वे स्वर्गवासी हो गए थे तो आप राना प्रताब की ये ठिकाने लिख सकते हैं सबसे पहले कुंबलगड, कुंबलगड से हल्दी घाटी और हल्दी घाटी से बलीचा, बलीचा से आवरगड आवरगड से मायरा की गुफा और मायरा की गुफा के बाद चपन के जंगल और चपन के जंगल के बाद में जावर गुफा और जावर गुफा से चावंड ठीक है? तो एक बार इसको स्क्रीन सोट ले लीजिए या नोट कर लीजिए एक्जाम में काम आ सकता है आपने नहीं देखा तो जैपल राम सब आप रिवाइंड करके देख लेना अभी आप यही से लाइव स्टार्ट कर लीजिए लाइव क्लास ले लीजिए वैसे समझ में आ जाएगा भली लेट आए तो कोई बात नहीं वैसे क्लास टेक्निकल इस्यू की वज़े से लेट ही हुई है ठीक है स्टार्ट और यार यह क्या है एक सो चोहतर लाइव मजा नहीं आ रहा है और लाइक हैं सिर्फ चिहालीस फोटे सिक्स मैं इतनी मेनत आप लोगों के लिए करता हूँ इतना गला फाड़ता हूँ आप इतना भी नहीं कर सकते मेरे लिए मुझे 174 के पीछे एक जीरो और चाहिए कम से कम चले उमीद करता हूँ आपने इस समझ लिया होगा देखिए साथियों अब मैं एक चीज आपको बताने जा रहा हूँ उस चीज को आप ध्यान से समझना तब जाके आगे वाली हिस्स्री आपको समझ में आ पाएगी देखिए राणा प्रताप सिंग जी जो है ठीक है देखिए मैंने आपसे जाते जाते ये भी कहा था कि जलालुदिन मुहमद अकबर जो है वह जीद जीद नहीं छोड़ सकता आपको भी बताएं कि जलालुदिन मुहमद अकबर का एक ही एजेंडा था किसी भी सूरते हाल में राणा प्रताप को जोकाना उन्हें अधीन करना तो क्या जलालुदिन मुहमद अकबर अपनी जीद छोड़ देंगे कता ही नहीं तो क्या राणा प्रताप अपनी हार माल लेंगे कता ही नहीं लेकिन आपको भी पता है मैं लास्ट क्लास के अंदर काफी बारीकी के साथ में बता चुका हूँ कि हल्दी घाटी के युद्ध में जो महा संग्राम हुआ जो खून खराबा हुआ जो नुकसान हुआ उसकी भरपाई जो है वह किसी भी कीमत पर राणा प्रताप और उनका मेवाड नहीं कर सकता और ये भी तैह हैं कि राणा प्रताप का स्वाभिमान अडिग है वो जुक भी नहीं सकते इसका मतलब साफ है कि लड़ाई तो जारी रहेगी लेकिन आगे आने वाली जो लड़ाई रहेगी वह सीधे सीधे लड़ाई नहीं रहेगी जो कुछ भी युद्ध होंगे वह छापामार युद्ध होंगे छिपके युद्ध होंगे तो हम देख लेते हैं अकवर अर्थात मुगल और मेवाड अर्थात राणा प्रताप के मध्य संगर्ष की कहानी एक नजर में 1576 से 1582 183 तक हम देख लेते हैं एक साथ कहानी चलिया आगे आगे क्या होता है देखिए अकवर ने ये तै कर लिया था कि वे राणा प्रताप को जुका के रहेंगे तो आप देख सकते हैं अकवर ने ऐसा नहीं है कि सिर्फ हल्दी घाटी के लिए राणा प्रताप के विरुद्ध सेना भीची थी ऐसा नहीं है कि सिर्फ हल्दी घाटी के बाद में अकवर शांत पड़ जाएगा युद्ध जारी रहेगा साथियों 1566 1576 जून महीने में 18 जून 1566 में आप जानते हो कि राणा प्रताप को गिरफतार करने के लिए उन्हें अधीन करने के लिए अकवर ने करीब 85 हजार की फौज बेजी थी मानसिंग कच्छवा के नित्रतू में मुगल कमांडर कौन थे? मानसिंग कच्छवा तो आपको क्या लगता है? अकवर ने जो ये फौज बेजी थी तो ये फौज क्या इसलिए भेजी थी कि अखबर मेवार पर कमजा करना चाहता था? नहीं! महराना परताप को अपने अधीन लाना चाहता था इस कारण से ये फौज बेजी थी यानि महराना परताप के विरुद जो सैनिक अभियान हुए है वह सारे के सारे उनी के लिए हुए है उनको अधीन बनाने के लिए हुए है तो ऐसे सैनिक अभियान जारी रहेंगे ये भी हल्दी गाटी एक सैनिक अभियान ही था युद्ध नहीं था मुगलों की और से एक सैनिक अभियान था महराणा प्रताप को गिरफतार करने के लिए इसको युद्ध में तब्दील किया मेवाडियों ने समझ गए ना क्योंकि मेवाड में आप भी जानते हो कि जो कुछ अकबर को चाहिए था अकबर पहले से युदे सिंग जी के समय हासिल कर चुके थे है ना तो एक युद्ध हुआ हल्दी घाटी का की जो जून 1576 में हुआ ठीक है तो ऐसा नहीं है कि हल्दी घाटी के बाद में राना प्रताप के विरुद्ध अकबर शांत पड़ गया 1576 में ही जस्ट एक महीने बाद जुलाई में राना प्रताप के विरुद एक बार फिर से 30,000 सैनिक बेजे जलाल उदन महमद अक्पर ने इन 30,000 सैनिकों का नित्रत्व किया मान सिंग सोनगरा ने मान सिंग सोनगरा राना प्रताप के मामा स्री और इनके साथ में भेजा गया था बगवान दास कच्छवा को ये दोनों 30,000 सैनिकों के साथ एक बार फिर से जस्ट एक महीने बाद राना प्रताप को ढूणने के लिए फिर से मेवार में प्रविश्ट करते हैं लिकिन राना प्रताप इन्हें कई दूर दूर तक नजर नहीं आते हैं जमीन खा गई या आसमान निगल गया ये न समझ पाए मान सिंग सोन गरा या भगवान दास कच्छवा आप मुझे क्या कमेंट बॉक्स में लिख के ये बता सकते हैं कि 1576 जुलाई महीने में राना प्रताप कहा थे आप क्या ये बता सकते हैं कि जुलाई 1576 में राना प्रताप कहा थे मैंने अभी अभी कुछ देर पहले आपको समझाया था चलिए फटा पट बताईए एक मिनिट का वक्त हैं आपके पास में जुलाई 1576 में राना प्रताप के विरुद जब मान सिंग सोनगरा और भगवान दास कच्वा के नित्रुत में अकबर ने 30,000 सैनिक भीजे थे उन्हें ढूंडने के लिए उस समय राना प्रताप कहा थे सवाल मेरा समझ गए होंगे अरे भाई मैंने अभी अभी तो समझाया था अब ध्यान कहा देते हो राना प्रताप हल्दी गाटी के बाद में कहा गए थे आवर गड़ और यहां पर कितने समय तक रुकेंगे चार महीने तक तो राना प्रताप उस समय कहा थे आवर गड़ में थे और यह आवर गड़ मैंने अपनी आखों से देखा है आज भी यहां पर कीसी भी प्रकार का मोबाईल नेटवर्क काम नहीं करता जो हैं बड़े बड़े पत्थर हैं नुकीले पत्थर है और उस नुकीले पत्थरों की आपस में टकराने से चंगारिया भी उत्पन होती है और बहुती भयानक है दिया है यह ठीक है साब उसके बाद में ऐसा नहीं है कि राना प्रताप को गिरफतार करने के लिए जलालुदिन ने जिद छोड़ दी मान सिंक सोनगरा और भगवान दास कच्वा भी अपने तीस जार सैनिकों के साथ में मूँ लटका के वापस लोट गए क्योंकि प्रताप उन्हें कहीं नजर नहीं आए उसके बस्षात में 1576 नवंबर महीने में कि अगर राना प्रताप को गरफतार करना है तो हमें पर्मानेंट मेवाड में ही रुकना पड़ेगा इसलिए जलालुदिन महमद अकबर ने पर्मानेंटली मेवाड में 33 थाने बिठा दिये जिसे मुगल चावनिया कह सकते हैं और उन 33 थानों में उन 33 थानों के अंदर 33 चावनियों के अंदर पांच चावनिया प्रमुख थी और उन प्रमुख चावनियों के अंदर एक थी आपकी दिवेर एक थी आपकी दिलवाडा एक थी देसूरी एक थी मांडलगड और एक थी जो है वह थी गोगुंदा ये पाँच चावनिया प्रमुख थी इन पाँच तैथीस में से भी पाँच चावनिया प्रमुख थी और तैथीस पर्मानेंट आदमी बिठा दिये थे वहाँ पर ठीक है पर्मानेंट आदमी बिठा दिये थे और उन तैथीस चावनियों का जो हेड बनाया गया था वहाँ बनाया गया था तहवुर खान मनोती को ये तहवुर खान मनोती जो है ये भी अभी सीनिया का एक हबसी था कसाई था और ये तहवुर खान मनोती जो है न वास्तम में मनोती नहीं था राना प्रताप के लिए एक पनोती था और इसको बिठाया था चितोड में और इन सारी छावनियों का हेड बनाया गया था इसे और ये तहवुर खान मनोती इतना खोपनाक था बिलकुल बहलोल खान का दूसरा आवतार है जान बूच के चुन-चुन के बंदों को बिठा रखा था अकबर ने ताकि आप देख सकते हैं ये भी नर्बक्षी था बाई साब ये इतना खतरनाक था कि ये भी इनसान को मरोड के मार दे अपनी बाहो में इसको हतियार की जरूरती नहीं पड़ती थी इसको चित्तोर में कमांडर बनाया गया और ये 33 थानों पर नजर रख रहा था पर्मानेंटली सारे मोर्चे बंद कर दिये अकबर ने कि ये आप भी चानते हो मेवार में प्रवेश करने के मार्ग हैं दिवेर, दिलवडा, देसूरी, मांडलगड और गोगुंदा ठीक है इन में बिठा दिया गया तहवुर खान मनोती को और वास्तम में ये बहुत खौपनाक था इतना सब कुछ करने के बाद में जलालुदिन मुहमद अकबर जो हैं वहाँ हज की यात्रा को निकल गए थे ऐसा आईने अकबर ये अकबर नामा के लेखक अबूल फजल ने लिखा है कि वे हज करने को चले गए थे जलालुदिन मुहमद अकबर जब हज करके वापस लोटे जलालुदिन मुहम्मद अकबर जब हज करके वापस लोटे तो कहा लोटे कहा लोटे होंगे क्या लगता है कहा लोटे होंगे जलालुदिन मुहम्मद अकबर हज करके वापस जलालुदिन मुहम्मद अकबर जो है हज करके करीब नवंबर 1576 में वापिस लोटे और सीधा सूरत गए क्योंकि फलाइट लेके नहीं आ रहे हैं उस जमाने में जहाज थे और आईने अकबरी अकबर नामा का लेखक अबुल फजल लिखता है कि जलालुदिन हमारे आलम पना जब हज करके वापस सूरत आए थे तब सूरत में जब सूरत बंदरगा पर उतरे थे गुजरात में तब उनका स्वागत करने के लिए एक बहुत विशालम साही मुगल फौज गई हुई थी उनका स्वागत करने के लिए और उन्होंने सूरत बंदरगा पर पहला कदम रखा हज करना मुसलमानों में हज की जाती हैं न हाजी बनते हैं मक्के मदीने की यातरा पड़ जाते हैं उसे हज करना कहते हैं हज हाजी बनते हैं न मदीने की यातरा करना शहर मदीना, मक्का मदीना जाना जब वे सूरत मंदरगा पर पहला कदम जलालुदिन ने रखा और पहला कदम रखते ही एक ही शब्द पूछा अपने सैनिकों से वो मिला क्या आप अंदासा लगा सकते हैं कि जलालुदिन अकबर के दिमाग में कितनी सनक है बली वो हज करने के लिए सौदी अरेबिया गए हो लेकिन फिर भी उनके दिमाग में राना प्रताप घूम रहे थे सारे सैनिकों ने मू लटका के नीचे देख लिया राना प्रताप नहीं मिले ऐसा वो कहना चाह रहे थे जलालुदिन समझ गए थे कि अब मुझे स्वयम कुछ करना चाहिए ठीक है तो जलालुदिन ने स्वयम डिसाइड किया कि वह मेवाड होकर ही निकलेगा नौमबर 1576 में नौमबर 1576 में जलालुदिन ने स्वयम पैय किया कि वह सूरत से फटेपुर सीकरी अपनी राज़ा नहीं लोटेगा तो मेवाड के रास्ते से ही होकर निकलेगा तो अपनी सारी वो स्वागत करने के लिए जो फौज गई थी उसके साथ में जलालुदिन ने मेवाड का रास्ता चुना ये देखने के लिए कि मेरे करमचारी ढंग से काम कर रहे है कि नहीं कर रहे है अब भाई साथ जलालुदिन अकबर भी लगबग एक महीने तक मेवाड में पापड बेलता रहा जमीन खा गई या आस्मान निगल गया समझ नहीं आ रहा था आखिरकार ठक हार कर जलालुदिन जो है गुस्से से उदैपुर शहर को आग लगा लेता है और उसका नाम मुहम्मदाबाद घोशित करता है सवाल बन सकता है कई बार बना भी है बहुत सारे लोगों के ये दिमाग में गलत फहिमी है ना कि जलालुदिन मुहमद अकबर राना प्रताब के डर से कभी मेवाड आये नहीं थे ऐसा नहीं है जलालुदिन मुहमद अकबर नौंबर 1576 में मेवाड आये थे ठीक है तो एक बार ये आउटलाइन बना दो क्यों? क्योंकि एक्जाम में ये सवाल भी बनते रहते हैं दो बार ऐसा सवाल आ चुका है RPSC द्वारा पूछा जा चुका है एक बार सेकेंड गरेड बे पूछा गया एक बार फर्स गरेड में पूछा गया पूछा ये गया था, क्योंकि लोग हल्दी घाटी का अच्छे से रट्टा तो मार लेते हैं, हर कोई रट्टा मार लेता है, लेकिन सवाल कई और से उठा लेता है, वो डोकरा जैसे उन्होंने लास्ट टाइम सवाल पूछा, कि ऐसा कौन सा मुगल सेना पती जिसने मेवाड पर तीन बार हमले किये, तो एंसर था सहबाज खान तो एक बार इसको नोट कर लीजिए, या स्क्रिन्सोट ले लीजिए, जैसा आप उचित समझते हैं उमीद करता हूँ, आपने इसका स्क्रिन्सोट ले लिया होगा या फिर लिखना पसंद करोगे, आप कहे रहें, नोट्स बनवाने हैं हमारे सर, तो नोट्स, शॉट्ट नोट्स होते हैं, ठीक है, और नोट्स इसी तरीके से बनाए जा सकते हैं हर बार लेंग्वेज लिखने की अवश्कता नहीं है अब आप सी लडाईया मत करोगे, और लिख लो, या स्क्रिन्सोट ले लो चले, आगे बढ़ते हैं देखिए, नवंबर 1586 में, देखिए, मैंने कहा था, एक्जाम में एक्शन का रियक्शन होता है, देख के प्रशन बनाया जाता है लास्ट टाइम इन्हों ने पूछा दो बार कि मेवाड पर किस मुगल सैनानायक ने तीन बार हमले किये तो एंसर था सहबाज खान, एक बार पूछा गया उसी सवाल को मोडिफाई करके कि सहबाज खान ने मेवाड पर कुल कितने हमले किये, तो तीन बार, ठीक है देखिए जलालोदिन मुहमद अकबर जब स्वैम पापड बेल के परेशान होकर फत्यपूर सीकरी चले गए क्योंकि उन्हें भी काम्याब नहीं मिली, उस समय राना प्रताब जो है, वह लगबग जाव मायरा की गुफा में मुवजूद थे बिचारे जलालोदिन मुहमद अकबर ठक हार कर फत्यपूर सीकरी के दीवान एक खास में अपने मंत्रियों के साथ, अपने दर्वारी नवरतनों के साथ में भारी वाली टेंशन में बैठे हुए है अकबर का सबसे लंगोटिया यार है, जिसका नाम है अबूल फजल नवरतनों में से एक सबसे अजीज दोस्त, आईने अकबरी में लिखता है अबूल फजल अकबर की परेशानी का सबसे बड़ा कारण था कि राणा प्रताप जो है वह मुगल थानों पर हमले बोलते थे छिपकर मुगल थानों पर हमले बोलते थे ये जो 33 थाने बिठा रखे न इन पर राणा प्रताप जब्वर्दस तरीके से चापामार युद्ध करके हमले बोलते थे और राना प्रताप ने मेवाड में ये घोशना कर रखी थी कि कोई भी व्यक्ति, कोई भी मेवाड का व्यक्ति जमीन पर मैदानी इलाकों में खेती नहीं करेगा ताकि मुगलों को किसी भी प्रकार की इन थानेदारों को रसद समगरी न पहुँच पाए खाने पीने का समान न पहुँच पाए साप सब्दों में कह दिया था सब जाके पहाडियों में जाकर बस जाओ और अगर किसी ने इस आग्या का उलंगर किया तो वो राजद्रोही होगा और उसे एक स्वैम राणा प्रताप जो हैं दंडित करेंगे एक बार इसी मांडलगड थाने में एक थानेदार था उस थानेदार ने कहा कि राणा प्रताप ऐसा कौन सा तोप है बड़ी चीज है तू मेरे लिए बस सबजिया उगा अब वो बेचारा किसान फस गया सबजिया ना उगाएं तो थानेदार मारे और उगाएं तो एकलिंगनाथ के दीवान पतानी कब हमला कर दे तो मजबूरी मे उसने सबजिया तो उगा ली रातो रात पतानी कैसे जपटा मार के क्या धोया राना प्रताप ने उस किसान को कि उसके बाद में किसी की हिम्मत नहीं कि सबजिया उगाएं ठीक है मैदानी इलाकों में इतनी बड़ी बड़ी घास उगाई थी इतने बड़ी बड़ी जाडि जंगल पैदा हो गए थे कि वहां से ये मुगल व्यापारी जो सूरत से ज़्यादा व्यापार करते थे वो मेवाड के रास्ते से निकलने से पहले दस बार सोचते थे तो सबसे बड़ी अकबरी की परिशानी थी एकोनोमिकली वो आर्थिक रूप से तूड चुका था और रा जनकी बन चुके थे आईने अकबरी ये अकबर नामा का लेका कबूल फजल लिखता है कि हमारे आलम पना को राणा प्रताप रात को सपने में भी आते थे और छाती पर बैट कर जोर जोर से हसते थे कि राणा की का तो तेरे सामने खड़ा है जर आँखे खोल के देख और हम लिए राणा प्रताप कोई ऐसा नहीं है कि कोई दुश्मन हो दिमाग और दिल में घुस गए थे राणा प्रताप तो ये भी परिशानी के सबब थे इसलिए हमारे आलम पना जो है फतेपुर सीकरी में जब हज करके लोट के आए तो दिन रात जो है वह परिशान रहते थे 24 सो घंटे उनके दिमाग में प्रताप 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 गूमते थे तो जलालुदिन ने अब डिसाइड किया कि मेवाड में अब वही जाएगा जो खाली हाथ ना लोटे जलालुदिन ने यहां तक डिसाइड किया था कि मुगलिया सल्तनत का जो साजो सामान लगे जो साजो सामान लगे वो पूरा करो लेकिन मुझे प्रताप चाहिए इसलिए जलालुदिन के कहने पर नेक्स्ट मुगल अबियान के लिए जा रहा है पंद्रासो सतत्तर, पंद्रासो इठत्तर और पंद्रासो उन्यासी और वो जा रहा है शहवाज खान शहवाज खान सहबाज खान अपने पूरे मुगल काफिले को लेकर लगातार तीन वर्षों तक मेवाड को त्रास देता रहा मेवाड को परेशान करता रहा मैंने भी जगा जगा घूम के देखे हैं आज भी पहाडी अंचलों के अंदर बहुत सारे ऐसे मंदिर हैं जो लोकल लोग पुराने बुजर्ग बताते हैं कि ये मुगल फौज ने तोड़े थे अब जन्ता को परेशान करने लगा सहबाज खान और पर्मानेंटली मेवाड में था लगातार तीन वर्ष तक शहबाज खान मेवाड को परेशान करता रहा सवाली नहीं बनता कुल कितने हमले का क्या मतलब है आप यह पूच सकते हो कि कितने वर्ष हमले किये तो तीन वर्ष इसमें तीन वर्षों में आप कैसे टाय कर सकते हो कि उसने कितने हमले किये थे इसलिए मैं बार-बार कहता हूँ history subject ही ऐसा है एक आद नमबर कम पड़े तो you can contact me दिलवा देंगे आपको अब आदमी कोई तीन वर्ष तक लगातार मेवाड को तरास देता रहेगा तो एक ने एक दिन तो उसे कुछ ने कुछ तो नजर आएगा और करीब जून महीने की बात है 1578 की सहबाच खान को कुम्बलगड का किला नजर आ गया जो अभी तक मुगलों की नजर में अचूता था मुगल कुम्बलगड तक पहुची नहीं पा रहे थे कुम्बलगड नजर आ गया और आप जानते हो कि कुम्बलगड किले की रक्षा का भार उस समय किसके पास में था मुख्यभार भील राणा पूंजा के पास में क्या इतनी शहवाज खान की बड़ी फौच को देखकर क्या भीलू राणा पूंजा अपने चंद भीलों के साथ में कुम्बल गड के लेकी रक्षा कर पाएंगे संभव नहीं है चुपचाप भीलू राणा पूंजा ने सोचा कि गणी मत इसी में होगी कि चुपचाप हम किला खाली कर दे बाई साब भीलू राणा पूंजा मुगल फौच कुम्बल गड किले में पहुचे उससे पहले ही भीलू राणा पूंजा ने अपने सारे मेवाडियों को कहा कि वह किला खाली करते और किले के रक्षक पानरवा के ठाकुर हम्मीर सिंग जी भी साथ में थे और इन दोनों ने मिलकर मुगल फौज किले में दाखिल हो उससे पहले ही जो है वह किला खाली कर दिया 3 अपरेल 1578 को ये सेना जो है वहाँ कुम्बल गड किले के नजदीक पहुची थी जून में कबजा हुआ था भाई जो 3 अपरेल आप कह रहे हो ना 3 अपरेल को मुगल फौज कुम्बल गड की और बड़ी थी जून में कबजा हुआ है किला पूरी तरह से खाली कर दिया मुगल फौज आए उससे पहले पूरा ज़ाडू पोचा मारके किला खाली कर दिया किले में कुछ भी नहीं बचा खाली बिलकुल पोचा लगा के दे दिया ठीके साब जब सहबाच खान ने कुम्बल गड़ किला फते कर लिया जीत लिया उस समय सहबाच खान के साथ में अबूल फजल भी था और फजल है तो जरूर लिखेगा इसी वक्त अबूल फजल ने इस किले को उचाई देखते हुए कहा था या जल लेलाही क्या आदम कम कारीगरी है कि इसे देखने वाले की सिर की पगड़ी तक नहीं ठहरती अरे हाँ भई इतना डिसकस मत करो तीन अपरेल को मुगल फोज वहाँ पहूंछी थी अब यूँ तो कहें तो एक बात बताओ हल्दी गाटी कब हुआ 18 जून 1586 तो क्या 18 जून 1586 में यूद कम्पलीट हो गया उसकी सुरुवात पहले नहीं हुई क्या अब यूँ तो कहें तो 25 परवरी 1568 को फाल्तू डिसकस कर रहे हैं 1868 को अकबर ने चितोड पर हमला करके चितोड को जीत लिया तो 25 परवरी को जीता था ना तो अकबर तो रवाना तो सितम जनवरी में हो गया था 67 में कोई फ्लाइट से थोड़ी आ रहा है कि एकदम से उतर गया और सेम डे जीत लिया प्रॉसेस होती है युद्ध है मजाक नहीं है टाइम लगता है ठीक है वाई मैं NCRT को गलत कहां के रहा हूँ देखे सहबाच खान ने कुंबलगड किला फते कर लिया ठीक है और किला अगर फते किया है सहबाच खान ने तो आपको क्या लगता है भीलू राना पूंजा और मेवाडी भिल चुप बेठेंगे बिलकुल नहीं कता ही नहीं सिर्फ छै महीने नहीं बीते रात के अंधेरे में भीलो ने ऐसे गोपणिये ने बाटे मारे इनको कि सारे के सारे धोती पकड़के यहां से भागे यानि एक वक्त ऐसा भी आया था कि राना पूंजा ने किला छुडवा दिया और फिर से मिवाड का अधिकार हो गया कुंबल गड़ पर सहवाज खान खाली हात वापस फतेपूर सीकरी लोटा दीवान एक खास में बैठा हुआ था अपने आलमपना का इंतजार कर रहा था जब सहवाज खान फतेपूर सीकरी पहुँचा फजल साथ में हैं तो लिखेगा फजल लिखता है कि जब सहवाज खान फतेपूर सीकरी पहुचे थे तो उनके पास में मान सिंग कच्वा भी बैठे हुए थे क्या लगता है मान सिंग कच्वा सहवाज खान के मजे लेंगे मजे लेंगे लिए मजे लिए जोरदार मजे लिए मान सिंग कच्वा ने कहा जनाब सहवाज खान मेवार से पधा रहे हैं फजल लिखता है तो सहवाज खान का रियेक्शन क्या होगा सहवाज खान ने कहा खामोस मान सिंग तुम्हारी तरह नहीं हूँ जो हल्दी घाठी के अंदर मुगलिया सल्तनत की किरकिरी करवा के आया कुम्बलगड का किला फत्य किया था कुम्बलगड का किला तो मान सिंग ने फिर से मजे लिये मान सिंग ने कहा कि कुम्बलगड का किला फत्य किया तो जरा उसके पट्टे दिखाईए जितने में जलालुदिन अखबर आई गए और जलालुदिन अखबर ने फजल लिखता है कि दोनों को फटकार लगाई बहुत जबर्दस तरीके से उनका मूँ तक लेकना नहीं चाहते थे वे उसके बाद मैं जलालुदिन बिचारे क्या करे या आदमी हत्ते क्यों नहीं चड़ रहा है में समस्या क्या है मुगल थानों पर हमले मुगल थानों पर हमले अब जलालुदिन ने डिसाइड किया कि अब कुछ भी हो जाएं जलालुदिन ने साफ सब्दों में कह दिया था इसी दीवाने खास के अंदर फजल लिखता है कि जलालुदिन ने कहा कि पूरी मुगलिया सल्तनत की अब इट से इट बिक जाए मुझे प्रताब चाहिए मतलब प्रताब के खातिर जलालुदिन अकबर की सनक देखिए कि वे पूरी मुगलिया सल्तनत को दाब पर लगाना चाहते थे लेकिन प्रताब उन्हें चाहिए अब कौन जाएगा मिवाड तो ऐसे वक्त में अब्दुर रहीम खाने खाना रहीम दास जी अब्दुर रहीम खाने खाना ने जलालुदिन को कहा कि अब्बा जान मुझे जाने की अजाज़त दी जाए देखू तो सही वो व्यक्ति कहा है और कैसे हमले करता है ठिकानों पर अब्दुरहीम खाना खाना जलालुदिन को अपना अबा जान कहता है जबकि जलालुदिन से चार साल बढ़ा है कैसे? बाई वन गेट वन फ्री ये वास्तम में बेरम खान की उलाद है और बेरम खान की विद्वा सलीमा बानों से जलालुदिन निकाप पड़ा था तो हो गया बेटा अब्बु कहता था अकबर को वकील सल्तनत था वजीर आला था अब्दुरहीम खाने खाना का जलालुदिन ने साफ सब्दों में कहा कि मुझे किसी भी कीमत पर प्रताप चाहिए मतलब चाहिए कहने का ताथ पर ये है कि या तो उसे पकड़ के जिंदा या मुर्दा नहीं तो तू मात वापस मत लोटना तो अब्दुरहीम खाना खाना अब तक की सबसे विशाल मुगल फौच अब वो फौच कितनी थी ये तो नहीं लिखा हुआ है लेकिन अब तक की सबसे विशाल मुगल फौच लेकर जा रहा है फते पूर सीकरी से सीधा मेवाड की तरफ लगबग मेरे ख्याल से दो लाख के आसपास फौच थी खाने खाना दौरा अब तक की मुगलों की और से सबसे बड़ी कारिवाई खाने खाना अपनी फौच लेकर सीधा अजमेर तक आ चुके थे हमला करने की तैयारिया चल रही थी उस समय राना प्रताप जो है अपनी मायरा की गुफा में थे अपने परिवार के साथ में भारी वाली टेंशन में मायरा की गुफा में राना प्रताप और उनका परिवार और पूरा मेवार क्योंकि अच्छी तरह से जानते हैं राना प्रताप कि अगर खाने खाना मेवाड पर तूट पड़ा तो न तो मेबचेगा ना वाड पूरा तहस नहस कर डालेगा मेवाड का हर एक बच्चा-बच्चा डरा सहमा महसूस कर रहा है कि कल का सूरज वो देख पाएंगे या नहीं क्या करें और राना प्रताप की आर्थिक हालत की अगर मैं जहां तक बात करूँ न तो आपने एक प्रसिद लेखक कवी का नाम सुना होगा कनेयालाल सेथिया कनेयालाल सेथिया सहाम ने एक पोईटरे लिखी हैं इस बारे में इस हालात को लेखर अरे घासरी रोटी ने बंद बिलावडो ले भागियो नानोसो अमरियो बिलक पडियो यानि अगर सेथिया साप की बात माने तो मेवाड और उनका परिवार जो है घास की रोटी आ खाने को मजबूर है अमर सिंग घास की रोटी आ खाने को मजबूर है वो प्रताप कैसे मेवाड की रक्षा करेंगे कैसे करेंगे कैसे करेंगे मारा राना प्रताप की समस्या सिर्फ खाने खाना नहीं है सिर्फ खाने खाना नहीं है राना प्रताप की समस्या मायरा की गुफा में भी समस्या है उनके परिवार में भी मायरा की गुफा में रोज बरतन बजने की आवाजे आती है औरतों का जगड़ा औरतों का जगड़ा का मतलब सिर्फ ये नहीं है औरतों का जगड़ा का मतलब कहने का मतलब मेरा ये नहीं है कि राना प्रताप की पत्नी लड़ती थी या पत्निया लड़ती थी राणा प्रताप सिंग जी की पतनी तो सीता समान नारी थी अजब दे पावार और उनसे भी महान नारिया थी उनके साथ में इसलिए इतना लंबा संगर्श कर पाए उनकी बहुरानी अमर सिंग जी की पतनी क्या लड़ती थी लेकिन राना प्रताप की पत्निया जो है न एक बेटी समझ कर उसे हमेशा माफ कर देती इंसान है न दुनिया से लड़ सकता है लेकिन परिवार से तूट जाता है एक दिन माहराना प्रताप एक पत्थर पर बैठे हुए थे भारी वाली टेंशन में थे खाने खाना के मेवाड पर अक्रमन को कैसे रोकें शायद ये उसी समय पाथल और पीथल लिखा गया कि राना प्रताप ने एक चिट्थी भेजी अकबर के पास में और उस चिट्थी को देखकर अकबर ने मूचो पर ताव लगाया कि देखो मैंने उसको जुकाया नहीं जुकाया तब पाथल यानि रमाराना प्रताप और पीथल जिनका नाम है प्रिथ्वी राज राठोड राय सिंग जी के भाई उन्होंने वापिस राना प्रताप को पत्थर लिखा पत्र लिखा कि हम तो आपकी वजह से अपनी तलवारों को म्यान से बाहर निकालते हैं और क्या सुना है कि एक शेर जो है वह बिलावडे की आवाज बोलने लगा है ऐसी कुछ पोईट्री थी मुझे आगे याद नहीं है ये उस समय की घटना करम हो सकता है लेकिन इस घटना करम में के अंदर कोई विशे सचाई नजर नहीं आती इतियासकार इसको वेरिफाई नहीं करते राना प्रताप बैठे हुए पत्थर पर विचार कर रहे हैं कि क्या करें मेवाड की रक्षा कैसे करें खाने खाना की विशाल फौच मेवाड को नहीं छोड़ेगी क्या होगा ऐसे वक्त में अमर सिंग अमर सिंग दोड़े दोड़े आये अपने पिताजी के पास में और अमर सिंग कहने लगे अपने पिताजी को राना प्रताप को बाबोसा बाबोसा हुकम तो कि कहीं है खान खाना आक्रमन नहीं करेगा तो कि क्यूं तो कि उसकी सत्रा पत्निया और त्रेपन बच्चे मैंने पहड़ियों में छुपा दिये है राणा परताप ने अमर सिंग को कहा है इधर आऊ तो क्या कह रहे हूं तो कि उसकी सत्रा पत्निया और त्रेपन बच्चे मैंने पहड़ियों में छुपा दिये अब यहाँ पे अमर कावे वनसावली लिखती है कि राणा परताप ने उस दिन अमर सिंग पर हाथ उठा लिया और जम के पता नहीं क्या भला बुरा बोला होगा मेरे ख्याल से अब यह वेरिफाइड नहीं है इसलिए मैं नहीं के पा रहा हूं बहुत जम के लताड़ा अमर सिंग को मिवाड का हरेक बच्चा बच्चा मिवाड के नाम सहीद होने को तयार है और तू बच्चों और औरतों को ठाल बढ़ाएगा अमर सिंग ने कहा तो फिर क्या करो सम्मान के साथ छोड़ के आ तो अमर सिंग जी खाने खाना की सत्रा बेग में और त्रेपन बच्चे लेकर अजमेर गए और खाने खाना को सौपे खाने खाना ने अमर सिंग को कहा कि कुमर अमर सिंग इदर आई है मैं नहीं डाटूंगा इदर आई है आप जब आपने वेगमों और बच्चों को बंदी बना लिया थो तो फिर छोड़ने क्यों आये हो तो सारी बात बता ही मायरा के गुफा में के बापू ने डाटा है पिताजी ने खाने खाना मुस्कुराया और अमर सिंग के गले लगा और कहने लगा कि आपको क्या लगता है अमर सिंग आप अगर बेगमों और वालकों को बंदक बना लेते तो खाने खाना मेवाड पर अकर्मन नहीं करता जरूर करता शायद हमारे आलमपना की जिद आप नहीं जानते वैसे हमारे आलमपना बड़े नसीब वाले हैं खुदा ऐसे दुश्मन नसीब वालों को फर्माता है और मैं आपके गले नहीं लग रहा हूँ आपके पिताजी के गले लग रहा हूँ और चाहिए अपने दाता हुकुम से कह दीजिए कि खाने खाना मेवाड से कुछ भी लेकर नहीं जाएगा खाने खाना चुपचाप अपनी सेना लेकर वापस लोट गया यानि ये आकर्मन नहीं हुआ अब यहाँ पर मैं थोड़ा सा कनैलाल सेथिया साब की बात पर आता हूँ कनैलाल सेथिया साब कहते हैं अरे घासरी रोटी ने बंद बिलावडो ले भागियो नानो सो अमरियो बिलक बढ़ियो यो अमरियो नानो थो क्या लिख रहे हैं सेथिया साब आप माना कि आप एक महान कभी है अमरियो नानो कब थो जब मान सिंग मेवाड आये थे अभी भी अमरियो नानो ही है कैसे? कैसे? प्रूव करिए न और उस समय तो मेवाड के आर्थिक हालात खराब नहीं थे क्या लिख रहे हैं आप? यह वेरिफाइड मैटर नहीं है अमर सिंग जी के पतनी है जगडे करती है रोच अभी भी अमरियो नानो है कैसी बाते कर रहे हैं? और अरे घासरी रोटी घास की रोटी बनती तो है सेटिया साब कब बनती है? घास में भी आटा मिलाना पड़ता है तब बनती है और एक बात थोड़ा दिमाग यूज कीजिए आप लोग घास की रोटी खाने देंगे मेवाड वाले राना प्रताप को अरे मेवाड का बच्चा बच्चा उन्हें भगवान समझता है उनके नाम है मरने मिटने को तयार है वो घास की रोटी खाने देंगे उनको अरे खुद खालेंगे लेकिन अपने दाता हुकुम को खाने नहीं देंगे क्या लिख रहे हैं आप इतना छोड़िये पहली बात तो घास की रोटी खानेगे मेवाड में कोई कमी है हरा बरा प्रदेश है आम खाले, केरिया खाले घास की रोटी यह बात नहीं जमती और जो यह पाथल और पीथल वाली जो हैं यह भी कालपनिक कहानिया है ठीक है और इन कालपनिक कहानियों से इतिहास नहीं बनता दोस्तो ठीक है साथियों आगे थोड़ा सा बढ़ें तो एक चीज और यहाँ पर मैं क्लियर करना चाहूंगा खान खाना आक्रमन नहीं किया था 1580 से 1581 के बीच में मेवाड पर कोई तरह का आक्रमन नहीं हुआ था ध्यान रखना सवाल इस तरह से भी गुमाए जा सकते हैं क्योंकि एक्शन का रियेक्शन हो सकता है दो बार सवाल पूछा जा चुका है सहबाज खान का तो सवाल ये भी बन सकता है कि मेवाड पर कौन से वर्ष आक्रमन नहीं हुआ तो एक बार इसको नोट डाउन कर लीजिए या स्क्रिन सॉट लीजिए बंद विलावडो ले भागियो नानो सो उमरियो बिलक पड़ियो गास की रोटी तो इस समय कैसे खा सकते हैं आर्थि खालात तो मेवाड के अब जाके खराब हुए ने पहले कौन से आर्थि खालात खराब थे जो गास की रोटी ये खाते थे देखिए हालात इस तना कह सकते हैं मगन जी एंड विजैभाव हालात इतना कह सकते हैं आप दोनों से मैं कहूंगा और सभी से हलात इतने मेवाड के खराब थे कि माराना प्रताप सीधा युद नहीं लड़ पा रहे थे लेकिन घास की रोटी या खाने जैसे हलात तो मैं नहीं मान सकता ठीक है तो थोड़ी ये कपोल कल्पित कहानी है ठीक है और ये फैक्ट है कोई भी इतियास कार इस कहानी को इस पोईट्री को सही नहीं मानता और कम से कम मैं तो नहीं मानता ठीक है चलिए वोफुली यहां तक लिख लिया होगा देखिए राणा प्रताप की समस्या सिर्फ मुगल आकरमन नहीं थी समस्या उनका परिवार भी था राणा प्रताप सिंग जी की जो बहुरानी थी न अमर सिंग जी की पतनी क्या बताओ उनके बारे में बगवान माफ करे अमर सिंग जी की पतनी बड़ी खतरनाक थी बड़ी खतरनाक अब कौन थी कैसी थी आगे बात करेंगे फिलाल के लिए थोड़ा सस्पेंस ही रखते हैं इनके बारे में जब वक्त आएगा तब बात कर लेंगे चले थोड़ा आगे बढ़ते हैं देखिए राना प्रताब के आर्थिक हालात नो डाउट इस समय बहुत खराब हो चुके थे और करीब करीब 1581 से 82 के आसपास वे हैं मायरा की गुफा छोड़के एक दिन घर से निकल जाते हैं और सीधा पहुचते हैं एक गाव हैं चूलिया गाव ये बहुत सारे लोगों में अभी भी कन्फ्यूजन बना हुआ हैं कि चूलिया गाव कहां है चूलिया गाव आप भीलवाणा और चितोड के बीच वाला जर्ना वाला मत समझिएगा चूलिया गाव जो था वह था वर्तमान गुजरात में गुजरात के एक प्रसिद व्यापारी थे जिनका नाम था मूल चंद शाह मूल चंद शाह ठीक है उन मूल चंद शाह से राना प्रताप की मुलाकात हुई इस हालात में आप भी जानते हो कि पहले जमाने में बैंके कौन हुआ था करते थे ये जैन व्यापारी हुआ करते थे और वे मुस्किल हालात में जो हैं ब्याज पे पैसे देते थे अब दरसल इस हालात में राना प्रताप को एक धेला भी कोई उधार नहीं दे सकता ठीक है तो ऐसी कंडिशन के अंदर राना प्रताप जो हैं मूल चंद शाह के पास में पहुँचे और मूल चंद शाह को उनके आर्थिक हालात बताए कि आपके देश के हालात क्या है तो मूल चंद शाह ने राना प्रताप से वाइदा किया कि मैं बारा वर्ष तक का खर्चा स्वयम व्यतीत करूँगा यानि बारा साल तक जो भी खर्चा लगे आप मुझे लिख के देजिए का उसका पैमेंट मैं करूँगा ठीक है आप अपने देश को अपने हमारे देश को आजाद करवाईए इस कोटेशन पर राना प्रताप ने उनको कहा कि आप मेरे लिए मूलचंद शाह नहीं हूँ आप मेरे लिए दूसरे भामह शाह हो भामह शाह एक भामह शाह लोग कन्फिूज होते हैं या पर एक भामाशाह जो हल्दी गाटी में लड़े थे और एक ये है आप मेरे लिए भामः शाहा हो यानि विसाल हर्दे वाले हो बड़े दिल वाले हो ठीक है? इनी को मेवाड का उद्धारक या मेवाड का रक्षक कहा जाता है और इनी भामाशाह के धन से राणा प्रताप ने दस हजार सैनिक एकटा किये और दस हजार सैनिक एकटा करके फिर से लड़ाई अपनी स्वाधीनता को जारी रखी दस हजार सैनिक एकटा करके राणा प्रताप ने अपनी लड़ाई को जारी रखा और अपनी स्वाधीन्ता को आगे कायम रखा आप चाहे तो इसको भी एक बार स्क्रीन स्टॉट के साथ में नोट कर सकते हैं वो ताराचंद के भाई जो है ना भामाशाह विजय सिसोधिया साथ ताराचंद के जो भाई है ना भामाशाह आपने कल वाली क्लास में भी पूछा ता शायद मैं ध्यान नहीं दे पाया था आपके कमेंट पे वो भामाशाह और ये भामाशाह को लेकर अभी भी इतिहास कारों में विवाद बना हुआ है ये शोध का विशय है अभी तक कंफर्म नहीं हो पाया है कि वो भामाशाह और ये भामाशाह एक ही थे ठीक है जिस दिन एक हो जाएंगे ये अलग हो जाएंगे उस दिन मैं कंफर्म कह दूँगा लेकिन मेरा ये दिल कहता है कि वो भामा शाहा शायद वो अलग थे और ये भामा शाहा अलग है अब इसमें कितना क्या सही हैं क्या गलत हैं ये तो रिसर्च का विशे हैं जब तक रिसर्च कंप्लीट नहीं होता इस टॉपिक पर तब तक हम कुछ भी पुखता रूप से कुछ नहीं कह सकते हैं और आपको भी ऐसा कोई सवाल नहीं पूछा जा सकता कि भामा शाह एक्जेकली कौन थे ताराचंद के भाई थे या कौन थे ठीक है लेकिन वो तय हैं कि जो हल्दी गाटी में लड़े थे वो ताराचंद के भाई थे ठीक है चले आगे बढ़ते हैं दिखिए राणा प्रताप ने दस हजार सैनिक खटा किया और इन दस हजार सैनिकों को दो भागों में डिवाइड किया आधे सैनिक राणा प्रताप ने स्वैम के पास रखें और आधे सैनिक जो हैं अमर सिंग को दिये और इन सैनिकों का डिवाइडेशन करने के बाद में राणा प्रताप ने फिर से मुगल थानों पर हमले सुरू कर दिये और इस्पेशली अब थानों के साथ साथ में वे टार्गेट बनाने लगे निशाना बनाने लगे वर्तमान में तोक के अंदर मालपूरा को मालपूरा को राणा प्रताप ने तीन बार तोड़ा अब मालपूरा को ही वो निशाना क्यों बना रहे थे इसके बारे में भी अभी तक शंशे बना हुआ है लेकिन जहां तक मेरा अनुमान है क्योंकि ये वाला जो पोर्षन है जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ इस पर अभी तक शोद नहीं हुआ है अभी तक कोई declaration सामने नहीं आई है तो जहां तक मेरा अनुमान है उन्होंने मालपूरा को इसलिए भी लूटा होगा इसलिए भी तोड़ा होगा क्योंकि मालपूरा जो है वहाँ अमार सिंग वाला छेत्र है ताकि ये जो मेवार में मुगल थानेदार बिठा रखे न इन थानेदारों को ये लगे कि राणा प्रताब जो है वह मांसिंग से बदला लेना चाहते हैं तो ये थानेदार जो अब तक महराना प्रताप को गिरफतार करने की कोशिश कर रहे है ना उनको पहली बार ये पता चले कि राना प्रताप वहाँ है और ये उन्हें पकड़ने के लिए आगे बढ़े तो ऐसा ही हुआ जो दिवेर था ना दिवेर दिवेर का जो थानेदार था जिसका नाम था अक्बर का चाचा सुल्तान खा सेरीमा इस थानेदार को पता चला कि राना प्रताप मालपूरा छित्र में है तो तुरंत वो अपनी बटालियन लेकर राना प्रताप को गिरफतार करने के उधिश्य से उधर से निकला थोड़ा ही आगे बड़ा था जितने में करीब पाँच हजार सैनिक जो हैं उसको सामने आते हुए दिखाई दिये और वो पाँच हजार सैनिक कौन थे अमर सिंग के नित्रतु वाले कुवर अमर सिंग करीब 20-25 फिट दूरी पर थे सुल्तान खान से और जितने में मालपूरा छितर का काम निप्टा कर राणा प्रताप भी दिवेरा पोँचे और यहां भैंकर लड़ाई हुई दोनों पक्षों के बीच में और इस भैंकर लड़ाई के अंदर कहा ये जाता है कि मेवार सैनापती उस समय दिवेर युद में सैनापती जो हैं अमर सिंग थे ध्यान रखना सैनापती अमर सिंग ने भाले का एक ही प्रहार किया सुल्तान खाम पर और सुल्तान खान के गले को चीरता हुआ भाला गोडे के अंदर से चीरता हुआ वो भाला सीधा जमीन में धस गया था और सुल्तान खाव वही स्टैचू बन गये थे स्टैचू और इस तरह से दिवेर का युद्ध जीत लिया और इसी दिवेर के युद्ध को कर्नल जेम्स टॉड ने मेवाड का मेराथन कहा है और इसी युद्ध के अंदर राणा प्रताप ने फिर से जीत की शुरुवात की थी ठीक है ओके साब अक्टूबर 1582 की बात है ये भी आप चाहे तो एक बार स्क्रीन सोट अपने पास में रख सकते हैं हाँ यस मूर्ती बना दिया था है स्टैच्यू बना दिया था सुल्तान का सेरीमा को एक ही भाले के प्रहार से चलिए आगे बढ़ते हैं दिवेर जीतने के बाद में राणा प्रताप का जो नेक्स्ट मिशन था वह सीधा सीधा चित्तोड था बाकी थानों पर तो वे हमले करते ही थे लेकिन दिक्कत ये थी कि चित्तोड में आप भी जानते हो वो पनोती बैठा हुआ है मनोती पनोती इतना आसान नहीं है तो चित्तोड पर हमला करने से पहले राणा प्रताप का जो सामना है मांडलगड में हो गया और मांडलगड में पंद्रा सो तेरासी को एक और लड़ाई लड़ी गई जो अंतिम मुगल मेवाड लड़ाई कहलाती है महराणा प्रताप और अकबर के बीच की अंतिम लड़ाई कहलाती है मांडलगड में बगवान दास के छोटे भाई मांसिंग के चाचा जगननात या जगदीश कच्छवाह कमांडर थे थानेदार थे जब राना प्रताप जो है वहाँ चितोड की बजाएं उन्होंने मांडलगड को सबसे पहले चुना तब ऐसी कंडिशन के अंदर मांडलगड में उनका सामना जगननात से हुआ जगदीश कच्छवाह से हुआ और इस जगदीश कच्छवाह को राना प्रताप ने जब युद्ध के लिए ललकारा तब राना प्रताप ने सिर्फ एक शब्द में जगदीश कच्छवाह को कहा कि लड़ाई मेरी और जलालुदिन अकबर की है इन विदेशियों से है लड़ाई निर्दोस सैनिकों की नहीं है इसलिए निर्दोस सैनिकों का खून ना बहाए तो बहतर है तो जगननात ने हसते हुए राना प्रताप का उपहास उड़ाया कि शायद पत्थरों में रहते रहते आपकी बुद्धी भी पत्थर जैसी हो चुकी है आप जैसे व्यक्ति से लड़ने के लिए स्वयम आलम पनाएंगे आपके लिए तो मैं अकेला ही काफी हूँ तो राना प्रताप ने उत्तर दिया मैं तो चाहता था कि निर्दो सैनिको का खोन ना बाहा जाए दोनों भिड़ पड़े मांडल गड में आपस में ही हाला कि सैनिको का भी युद्ध चला लेकिन दोनों की लड़ाई इतनी भैंकर हुई मांडल गड में अठारा घंटे तलवार बाजी चली दोनों की मद्धि अठारा घंटे आप इसी से अंधाजा लगा लीजिए कि जगनात भी कोई कम फोरा इंसान नहीं था चुन चुन के जलालो दिन ने बंदों को रखा था यहां में वाड में इन अठारा घंटे के अंदर महराना प्रताप को इस बंदे ने रोक के रखा लेकिन इस अठारा घंटे की लड़ाई के अंदर भी राना प्रताप ने आखिरकार जीत हासिल कर ली और एक तलवार मारी जगनात के डोट टुकडे कर दिये थे प्रताप ने और आज भी जगनात कच्छवा की छत्री बनी हुई है मांडलगड में उसके बाद में राणा प्रताप जो है चितोड की तरफ नहीं गए राणा प्रताप जो है आप इसको भी चाहे तो एक बार स्क्रीन सोट के रूप में अपने पास रख सकते हैं अंतिम संगर्ष एक बात यार साथियों समझ में नहीं आई यह अमर सिंग जी वो ही है न यह अमर सिंग जी वो ही है न जो पहले सत्रा पतनियां और त्रेपन बच्चे उठा लेते थे और अब भाले के एक ही वार से सुल्तान खान जैसे खतरनाक व्यक्ति को परलोग बेज दिया एक सो असी डिगरी का गुमाव कैसे के अपनी पतनी को पीहर तो छोड़ के नहीं आए देखते हैं क्या था वो भी चक्कर बाद में ठीक है तो भाई साब ये अंतिम संगर्ष हैं उसके बाद में करीब करीब 1585 के आसपास चावंड में वर्तमान उदैपूर के अंदर हैं चावंड हो सकता है आज की क्लास के बाद में हमारे गेलो साब गोशना कर दे और चावंड सलूंबर में चला जाएं लेकिन फिलाल आज की देड तक उदैपूर में हैं ठीक है जब मैं कलास बना रहा हूं तो चावंड वर्तमान उदैपूर के अंदर एक व्यक्ति था जिसका नाम था रावत लूना चावंडिया ये लूट पाट करता था तो चावंड की जनता ने आकर राणा प्रताप से गोजारिश की कि वो लूना से हमें मुक्ति दिलवाए तो राणा प्रताप चावंड आ गए और लूना को यहां से भगाने में जनता का साथ दिया और उसके बाद में राणा प्रताप जो हैं 1585 से अपने अंतिम समय तक यानि 1597 तक चावंड में ही रहें चावंड ही उनकी राशधानी रही देखे राणा प्रताप के अंतिम बारा वर्ष तक कोई भी हमला नहीं हुआ अकबर की ओर से एक भी हमला नहीं हुआ और राणा प्रताप ने चितोड और मांडलगड को छोड़ कर संपूर मेवाड अपने कबजे में ले लिया मांडलगड चितोड को राणा प्रताप कभी जीत नहीं पाए लेकिन सारा मेवाड इन अंतिम बारा सालों में अपने अधीन कर लिया तो साथ हो ये बात आप लोग साइद पचा भी लो लेकिन मेरे से नहीं पच रही है अंतिम बारा साल तक ऐसा क्या हो गया था जलालुदिन मुहमद अकबर को कि उन्होंने राणा प्रताप को हाथ तक नहीं लगया ऐसा क्या हो गया था कि वो जलाणा अकबर जो अपनी मुगलिया सलतन दाउन पे लगाने को तयार था महराना प्रताप को छेड़ता तक नहीं है क्या आप ये बात भी पचा सकते हो कि अकबर को इतनी जबर्दस ससनक थी राना प्रताप को गिरफतार करने की वो अकबर अकस्मात से ठंडा के से पड़ गया अन्तिम बारा साल में क्या अकबर को ये नहीं पता कि राणा प्रताव इस समय चावंड में है चाहता तो आसानी से गरफ़तार कर सकता था चाहता तो आसानी से हमला कर सकता था क्या कारण है ज़रा सोचिए ऐसे ऐसे सवालों की जड़ी लगाने के बाद में शायद हो सकता है आप लोग परिशान हो जाओ चलो मैं ही इसके पीछे राज खोल देता हूँ देखिए अकबर को दो कारणों से राणा प्रताप पे हाथ नहीं डाला अगर थोड़ा सोचें, सोच के देखें आप कि 1597 तक राणा प्रताप जिवित रहें ठीक है? अकबर ने 12 साल तक राणा प्रताप पर कोई भी तरह का हाथ नहीं डाला न उनके उपर कोई आकरमन किया शांती ही शांती बनी रही बिल्कुल तो क्या 1597 के बाद में अकबर ने मेवाड पर कोई हमला नहीं किया? अरे भया राणा प्रताप के सरगवास होते ही उनके बेटे अमर सिंग पर फिर से अकबर ने हमले सुरू कर दिये थे 1599 में उटाला का युद्ध कारण समझना अभी ही हाली के सोध से सामने आया है ये चीज देखिए एक तो मेवाड पर हमले जो राणा प्रताप के समय किये जा रहे थे और ये अक्सर लोग कारण बताते हैं कि हमले महंगे पड़ रहे थे कुछ कारण बचकाने अंदाज में ये बताते हैं कि अकबर का ध्यान पूरी तरह समय मंगाल पर था अकबर हिंदोस्तान नहीं पूरे एशिया का बादिशा था आप उसे हिंदोस्तान का बादिशा मन समझेए एशिया का बादिशा था अफगानिस्तान पाकिस्तान भारत मंगला देश पर कमजा था उसका छोटा मोटा आदमी नहीं था उसको काहे की कमी नहीं दरसल कमी ये थी अभी हाली के सोध से सामने आया है कि महरणा प्रताप जो है वह जब चावंड में थे तो अकसर बीमार रहते थे उनका सरीर युद्धों से काफी जरजर हो चुका था खराब हो चुका था और मैक्जीमम टाइम वो बेड रेस्ट पर थे और ऐसे वक्त में राणा प्रताप का हालचाल पूछने के लिए उनका कुशल ख्षेम पूछने के लिए उनके हालचाल पूछने के लिए सारे राचपूत आते थे चावंड में सारे राजपूत आते थे उनके हालचाल पूछने के लिए शायद उनको इस बात से गिल्ट था कि इतिहास इन व्यक्ति को यानी राणा प्रताप को याद रखेगा और हमारे नाम पर दिकार करेगा इवन अभी हाली के सोध में तो यहां तक भी सामने आये हैं बात कि खुद तीन बार बेश बदल कर मान सिंग भी आये थे भली मान सिंग कच्वा राणा प्रताप से बेश बदल के मिलने के लिए आये हो लेकिन क्या इस बात की भनक अकबर को नहीं है सब पता है अकबर को अब ऐसे वक्त में इस नाजुक मोड में अगर अकबर राणा प्रताप पर हाथ डालता है तो आप तो जानते हो कि पूरी मुगलिया सल्तनत राजपूतों की वज़े से टिकी हुई है और बगावत का खत्रा था अकबर को बगावत हो जाती पूरा मुगलिया सीहासन हिल जाता इसलिए राणा प्रताप को अकबर ने नहीं छेडा समझ गए तो भाई साब इसी वज़े से अकबर ने नहीं छेडा राणा प्रताप को और आखिरकार एक समय ऐसा आया जिसको आप साइड सुनना पसंद ना करें 19 जनवरी 1597 को 1597 को चावंड में राणा प्रताप जो है एक शेर का शिकार कर रहे थे शेर का शिकार कर रहे थे उस समय धनुस पर प्रतियंचा चड़ा रहे थे प्रतियंचा प्रतियंचा मतलब डोरी होती है न प्रतियंचा चड़ा रहे थे तब कहते हैं कि उनकी मान स्पेसियों में खिचाव आ गया एक तो ये कारण बताया जाता है इसके अलावा एक और कारण बताया जाता है कि शेर का शिकार करते वक्त एक जहरीला तीर उनके गले में लग गया था और इसी वज़े से राणा प्रताप जो है 19 जनवरी 1597 को हमें हिंदुस्तान को छोड़के हमेशा के लिए दुनिया से विदा हो गये इनका स्वर्गवास हो गया अक्सर आप ऐसे महान आत्मा से रिलेटेड कहते हैं महाराणा प्रताप की मृत्यू कब हुई थी ऐसे शब्द इसमाल नहीं करने चाहिए आपको कहना चाहिए कि इनका स्वर्गवास हो गया देखिए जो अच्छा इंसान है उसे अच्छा ही कहेंगे जो बुरा इंसान है अक्बर भी अच्छे इनसान ही हैं हजार बुराईया हो और एक आद अच्छा ही हो तो हम उसे बुराई कहेंगे लेकिन हजार अच्छा ही अगर इनसान में हो और एक आद बुराई हो तो उसे इसकीप किया जा सकता है जलाल-दिन मुहमद अक्बर अक्बर शब्द का लिया होगा और जहां तक राणा प्रताप हैं जो हैं वह भी हमारे लिए महान है ठीक है अभी पडोस में इनका इसी गाव के जो चावंड गाव के पास में बांडोली गाव हैं बांडोली और उसी के पास में गाव हैं और केजड इन दोनों गावों के बीच में उनकी छतरी बनी हुई है ठीक है और ये दोनों लॉकेशन जो है वरतमान उदायपोर में है ठीक है आने वाले वक्त में हो सकता है कि ये जो है सलूमर में भी चले जाए ठीक है तो साथियों आप चाहें तो एक बार इसको भी नोट कर सकते हैं मैं एक मिनट में आया क्लास आपकी चारी रहेगी एक बाद क्लास आपकी एक रहेगी एक बाद कि अल्ड़्स कारी एक वर में ट्रूमा अइना ज़िए एक बाद कि यहाई प्र करेंगी o resisting झाल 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 अब बोल दो कल पढ़ाना सर क्यों भाई यूँ कहो ना मतलब खूद ना पढ़े तो ना पढ़े दूसरों को भी ना पढ़े निर दे अच्छा साथियों महराना प्रताप सिंग जी मिवाड रियासत के बारवे महराना क्रम के साब से और उनके बाद मैं निक्स्ट महराना बने अमर सिंग जी महराना अमर सिंग मैं आपसे एक छोटा सा सीधा सा सवाल पूछू कि महराना अमर सिंग आपकी नजर में कैसे हैं अच्छे, बुरे या ठीक ठाक एक शब्द में जवाब देना है मुझे अच्छे हैं, बुरे हैं या ठीक ठाक है कैसे हैं महराना अमर सिंग आपकी नजर में जल्दी जवाब दीजी कैसे हैं अमर सिंग जी आपकी नजर में में ज насंनकी मृ 뉴스 ओastटशा को जापकी हम लेकि पने भी architecture में आपकी, क्रिक्तशड़ में जापके हम इजर में आपकी में आपके कैसेश्ट आपक आपके कैसे कैसे जजरे। क्वें जब में जरे एकाद़िये लिए yüzी घजे जए देखिए आपकी नजर में अमर सिंग जी कैसे है मैं नहीं जानता और ना मैं जानना चाहता हूँ लेकिन अगर मुझे राजस्थान के इतिहास में कोई कहें कि आपका फैवरेट राजा कौन है तो मैं एक ही शब्द में एंसर दूँगा और वो है मेरे सबसे फैवरेट अमर सिंग देखिए इंसान हमेशा सिक्के का एक पहलू देखता है उसका बैक साइड देखना भूल जाता है मेरी नजर में अगर मेरे कोई सबसे फैवरेट महराना है राजा है तो वो है अमर सिंग और शायद इस टॉपिक को पढ़ने के बाद में आपके भी सबसे फैवरेट बन जाएंगे ये गारंटी है आप लोग सोचते हैं कि अमर सिंग ने मुगल अदीनता सुईकार की मुगलो से संदी की शायद इस वज़े से अमर सिंग आपको ऐसे लग रहे होंगे तो क्यूं लग रहे हैं इसके पीछे एक कहानी सुन लो मैं सब समझ मा आ जाएगा कि मैं क्या कहना चाहरा हूँ देखिए आपको मैं पूरा अच्छे से इतियास क्लियर कराता आ रहा हूँ और आपको पता होगा कि करीब अप्रेल से लगा कर जून महीने में 1578 इस्वी में मेवाड में क्या हुआ था तो आप कहोगे कि सर कुम्बल गड किले पर हमला हुआ था मुगलो का और कुम्बल गड किला जो अजय माना जाता है उसका विजेता जो है सहवाज खान बना था आपको क्या लगता है कि इस कुम्बल गड किले की रक्षा का भार सिर्भीलू राना पूंजा का था नहीं क्या राना प्रताप का दाइत्व नहीं था कुम्बलगड के लिए की रक्षा करना बाई साब राना प्रताप का भी दाइत्व था कुम्बलगड के लिए की रक्षा करना मैं आपको एक कहानी बताता हूँ जो मैंने कभीराज शामलदास के वीर विनोध में पड़ी थी लगातार मेवाड के मंदिरों को निशाना बना रहा था ऐसे वक्त में राणा प्रताप को इस बात की टेंशन थी कि इसके हत्ते कहीं कुम्बलगड किला ना चला जाए तो गोगुंदा की पहाड़ियों के पीछे वे रात को अपने मंत्रियों के साथ में वार्ता कर रहे थे परेशान थे बहुत जबर्दस्त परेशान थे क्या किया जाए ऐसा जिससे कुम्बलगड किला बच जाए रात मद्यरातरी का समय था ऐसा श्यामलदास लिखते हैं अपनी स्टोरी के अंदर ऐसे वक्त में उनको एक तंबू से आवाजे सुनाए दी तंबू से और वो तंबू था अमर सिंग जी का और उस तंबू से कुछ लड़ने जगड़ने की आवाजे आ रही थी मतलब साफ है अमर सिंग जी और उनकी पतनी के बीच में जगड़ा चल रहा है तो राणा प्रताप ने अपने मंत्रियों को कहा कि आप जाओ विश्राम करो मंत्री सुबकन को कहा कि आप जाओ विश्राम करो मैं आता हूँ पहली बार राणा प्रताप जानना चाहते थी कि जगड़ा किस बात का है देखिए अब थोड़ा मैं बताई देता हूँ अमर सिंग जी की पतनी के बारे में आपने साइरा गाव सुना है साइरा साइरा गाव जो वर्तमान उदैपूर के अंदर है रनकपूर के पास में उसी गाव की एक लड़की थी जिसका नाम भी साइरा ही था लेकिन साइरा को सर को हम मारवाडी मेवाडी ह बोलते हैं इसलिए हाइरा बोल दो तो साइरा गाव की स्थी साइरा यानि हाइदी ठीक है ये साइरा जो है अपने ननिहाल कौशी थल में बड़ी हुई थी फूलो में पली बड़ी थी नाना जी के पास मैं और आप तो जानते हैं कि नाना जी जो है हर लड़की का जो पिता होता है या उसके जो पीहर वाले होते है वहाँ अपनी लड़की के लिए बहतर से बहतर लड़का ढूनने का प्रियास करते है पापा की परियों के लिए तो सायरा जब बड़ी हो चुकी थी इसने कभी जमीन पर पैर नहीं रखा था कहने का मतलब ये हैं, सिंबॉलिकल लेंग्वेज है, कहने का मतलब है इसने कभी दुख नहीं चेला था और हर लड़की का सपना होता है कि उसका जो राचकुमार है, होने वाला राचकुमार है घोडी पर बैठ कर आएं, उसे डोली में बिठा कर ले जाएं, आस पास नो कर चाकर हो आजकल की लड़कियों का ख्वाब होता है कि उसका पती आएं बड़ियां सी मस्त कार लेकर और उसे शॉपिंग करवाएं वो घूमें फिरें तो साहिरा के भी सपने थे जब रिस्ते की बात चल रही थी तो साहिरा उसमें इंट्रेस ले रही थी और इंट्रेस साहिरा का तब और बढ़ गया जब नाना जी कहने लगे कि अपनी साहिरा के लिए तो एक उचे खांदान में हम साधी करेंगे विभा करेंगे उचे खांदान में जब उचे खांदान की बात कही न जी नाना जी ने तो साहरा ने अपने सपने भी और उचे कर दी है सपने मतलब खाली शॉपिंग के थे लेकिन अब विदेसों में घूमने के सपने तये कर ली है पर उस छोरी को नहीं पता कि आजकल वो उचा खांदान मायरा की गुफा में रहता है तो बेचारी डोली में बैठी और सीधा आगई गुफा में सारे सपने काच की तरह तूट के बिखर गए बस इसी बात का दर्द था शायरा को और इसी बात का जगड़ा था सायरा को अरे भाई साब कवीराज शामल दास लिखते हैं कि सायरा अपने पती अमर सिंग को कह रही थी कि तुम लोग कैसे ये रहते हो कैसे भटक रहे हो दूसरे राजपूत क्या बेवकूफ है जो मुगलों की अधीनता स्विकार कर चुके है तुम तुमारे ऐसा क्या लगा हो आई सायरा कह रही थी कि तुम खुद मेवाड के महरणा क्यों नहीं बन जाते समझ रहे हैं मतलब कुल मिला के कहना चाह रही थी अपने पिता को हटा के महरणा बन जाओ अमर सिंग उसकी हामी में हामी मिला रहा था आप सोचिए एक स्वाभीवानी देश पुत्र राणा प्रताप के दिल पे क्या बीती होगी जब बेटा भी हामी में हामी मिला रहा है आपने एक फोटो देखा होगा अगले दिन राणा प्रताप का गुसा साथवे आसमान पर था आपने एक फोटो देखा होगा राना प्रताप एक पत्थर पर खड़े हैं और सामने सारे सरदार खड़े हैं जिसमें अमर सिंग जी भी है और वो चला के अमर सिंग जी की तरब इशारा करके बात कर रहे है राना प्रताप ने कहा अपने सरदारों को कि मैंने तो मुगलो के घर में अपनी बेटिया नहीं भेजी लेकिन इस अमर सिंग के उपर विश्वास मत करना मैं आपको बताना चाहूंगा दोस्तो अमर सिंग के उपर राना प्रताब मरते दम तक भरोसा नहीं कर गए थे और ये बात अमर सिंग के दिल में चुब गई थी अमर सिंग ने डिसाइड कर लिया था कि भली जीते जी भली मृत्यू कबूल है लेकिन गुलामी स्विकार नहीं करूँगा बदल गए थे 180 डिगरी का अंतर आ गया था उसमें माना कि वो प्रारंब में जो है वहां उनके विचार सुद्ध नहीं थे लेकिन वो पूरी तर से बदल चुके थे मैं आपको बताना चाहूंगा महराना प्रताफ सिंग जी ने अपने अंतिम समय तक अमर सिंग जी को देखा तक नहीं था उनकी शकल तक नहीं देखी थी अरे भाया महराना प्रताफ के समय मुगलों ने जो हमले किये थे ना उन हमलों को अगर हल्दी गाटी दीवेर सब मिला दिये जाए तो 19 हमले थे अगर अमर सिंग इतने ही बुरे होते तो छुटपुट कुल 43 हमलों का सामना न करते मुगलों ने जो मेवार पर अमर सिंग जी के समय हमले किये थे ना उनकी संख्या छुटपुट 43 थी राना प्रताफ के समय सिर्फ 19 राना प्रताप को जो मेवाड मिला था वो मेवाड पहले से स्टेबलिस था लेकिन राना अमर सिंग को जो मेवाड मिला वो बिखरा हुआ था राना प्रताप हल्दी घाटी दिवेर और कुछ छुटबुट युद्धों को छोड़ कर सारे छापामार युद्ध किये अमर सिंग सीना ठोक के आगे जाते थे अमर सिंग जी की आत्मा मुझे रात को सोने नहीं देती कि यार तू तो जानता है तू तो बता मैं कैसा इंसान था अमर सिंग जी भी मेरी नजर में महान है राना प्रताब सिंग जी के समय जब मुगल फौज हमला करती थी इनको तो तीन तीन और से घेरा जाता था फिर भी सामना करते थे पर क्या है कुछ बचकाने अंदाज में कुछ लोगों ने लिख लिया हमने मान लिया इनके समय में संधी क्या हो गई हमने उनको गलत समझ लिया सोचिए उनकी दिवंगत आत्मा को कितना दुख पहुँच रहा होगा एक बात बताईए उनके दिलो दिमाग में गुलामी होती तो वे इतना लंबा वक्त क्यों गुजारते राना प्रताप सिंग जी का स्वर्गवास 1597 में हो गया तो 1597 में अधीनता सुईकार कर सकते थे इतने सारे ये मुख्य युद्ध क्यों लड़ते वो उटाला नूरुदिन सलीम खान मेवाड को घेरने के लिए आया उसके बाद में ये मुख्य आकर्मन है 1604 में परवेज खान आया 1608 में महाबत खान ने आकर्मन की है 1614-15 में तो श्याबुदिन खुर्रम खान यानि शाहे जहाने तो तांडव मचा रखा था मिवाड में हमने क्या है कुछ राजाओ को ही राजरीती करने वालों ने चकर में कुछ राजाओ को ही हीरो बना रखा है लेकिन मेरी नजर में तो महराना प्रताब भी महान है और अमर सिंग भी महान है अगर मुझे कोई परसनली पूछे तो मुझे अमर सिंग जी महराना प्रताब से भी एक या दो प्रतीशत अधिक लगेंगे ये बात लिखिए आप लिखिए संदी क्यों की ये संदी भी क्यों की मैं बता दूँगा आपको एक बार इसको नोट डाउन कर लीजिए या फिर इसको आप अपनी स्क्रीन सॉट में रख लीजिए अपनी मुबाइल में डाल दिया नोट बुक में चलिए मैं आपको कुछ युद्ध की तस्वीर बता देता हूँ देखिए उटाला वर्तमान में जो वल्लब नगर उदैपूर के अंदर है वल्लब नगर टैसल हेड़कॉटर वहाँ उटाला कहलाता था ये पंदरा सो निन्याट में इस्वी की बात है जब भारत पर अभी तक अकबर का ही कबजा था अकबर का ही साशनकाल था 1599 में अकबर ने अपने बिगडेल सहजादेश नूरुदिन सलीम को उटाले पर अक्रमन करने के लिए भेजा दरसल उटाले पर अक्रमन नहीं था मेवाड पर नजर रखने के वाली बात थी ठीक है मेवाड पर आप नजर रखो तो उटाले में आकर सलीम बैठ गया और वह मेवाड पर नजर रख रहा था ताकि मेवाड जो हैं दूसरे ठीकानों पर हम लाना करें सहजाद अजूरुदिन सलीम खान ठीक है तब उन दिनों मेवाड में एक अनोखी लड़ाई चल रही थी आपसी सरदारों के लड़ाई एक ठीकाना था सलूमबर और एक ठीकाना था भिंडर सलूमबर ठीकाने के ठाकूरों को कहा जाता है चुन्डावत और भिंडर ठीकाने के ठाकूरों को कहा जाता है शक्तावत ये लड़ाई शक्तावत ठिकाने और चुंडावत ठिकाने के मध्य थी उस समय सलूंबर के ठाकूर साब जो थे जिनका नाम था रावत जेत सिंग चुंडावत और सलूंबर भिंडर के सक्तावत ठाकूर थे बल्लू शक्तावत बल्लू शिंग शक्तावत जो की शक्ति शिंग के पुत्र थे बल्लू शक्तावत ने राना अमर सिंग जी से कहा कि बार बार ये जो चूंडावत हैं ये वडेर हैं यही हरावल में क्यों रहते हैं हरावल में क्यों रहें यानि युद्ध के हिस्स आगे वाले हिस्से में ये क्यों लड़े? तो जेत सिंग ने का, नाना हो, छोटे हो, तो साना माना बैटा रहो. मतलब आप चुपचाप बैठो, छोटे हो, छोटे ही बने रहो. युद्ध में बड़े आगे रहते हैं, बड़े. तो बल्लु शक्तावत ने सीधा ताल ठोग दी, कि बड़े हुए तो क्या हुआ? हमारे पास में ताकत नहीं है क्या? हम क्यों नहीं हरावल में रह सकते हैं? आप सोचिए पूरे विश्व में, युद्ध के समय, लोग पीछे रहना पसंद करते हैं, ये आगे रहने के लिए लड़ाई कर रहे हैं, मतलब आगे जो रहेगा वो पहले युद्ध में, मारा जाएगा, शहीद होगा, तो लगे हाटो, अब इस लड़ाई के अंदर जेत सिंग का पक्ष लें, या बल्लू शक्तावत का लें, जो हैं अमर सिंग जी फस गए, तो अमर सिंग जी ने सीधा दोनों को कहा कि अब एक काम करो, ये सलीम जो है न, वो उटाला किले में आकर बैठा हुआ है, मेरी एक, आप दोनों को एक प्रतियोगीता देता हूँ, एक शर्थ है, कि जो पहले उटाला किले में गुसेगा, और सलीम को वहां से बगाएगा सेना समेत, वहां आने वाले समय में हरावल दस्ते में रहेगा, यानि आगे वाले हिस्से में रहेगा, तो दोनों ठिकानों ने का वा ठीक है सर्थ मंजूर है ये इनको बड़ी है ना हेकडी कि हम आगे रहेंगे बच्चे बच्चे ही रहेंगे हम ही जीतेंगे तो इन्हों ने का वा देख लेंगे चलो तो सक्तावतों की सेना और चुंडावतों की सेना मिशन क्या है उटाले पर अक्रमन करके सलीम को वहां से भगाना ठीक है साथ तो चुंडावतों ने जेत सिंग जी ने कहा कि तुम छोटे हो एक काम करो तुम आसान सा रास्ता चुनलो और हम चुनते हैं मुश्किल रास्ता यानि तुम लोग जाओ किले के मुख्य मार्ग से और हम जाएंगे पीछे वाले मार्ग से किले के पीछे वाट ठीक है मन्जूर है तो बल्लू शक्तावत एक मुकना हाती पर बैठे मुकना हाती बिना दात वाला हाती ठीक है और जेत सिंग पीछे वाले रास्ते से अपनी सेना लेकर चड़ गए अब मिशन ये था कि पहले किले में गुसेगा सलीम को वहां से बगाएगा वो हरावल में रहेगा याने युदिक के आने वाले समय में आगे वाले हिस्से में रहेगा सर्थ ये थी तो दोनों किले के नजदीक पहुँच गए जेत सिंग भी अपनी सेना लेकर पहुँच गए बल्लू शक्तावत भी पहुँच गए बल्लू बैठा हुआ था हाती पर बल्लू बैठे हुए थे हाती पर बल्लू शक्तावत और जेत सिंग जो है वह किले पर रसी लेकर चड़ने लगे तो बल्लू ने अपने हाथी को एड मारी भाला मारा और हाथी ने उस किले की जो फाटक थी गेड था उस पर जोर से बचेड मारी हाथी ने और हाथी ने जब किले के आगे वो नुकीले संकु लगे हो थे बचेड मारी और उस हाती के जोड़दा लगी संकू और हाती फिर पीछे अट गया और वो बचेड मारने को तयार नहीं हुआ ठीक है इधर जेज सिंग भी इस टेंशन में कि बल्लू पहले हाती से गेट तुड़वा कर अंदर गुज जाएगा इसलिए जेज सिंग भी रसी के मार्दियम से किले को फांदने की को चिशिश करने लगे और जूँ ऊपर पहुँचे तो एक मुगर सैनिक ने उनको गोली मार दी और जेज सिंग धराम से नीचे गर गे अब जेज सिंग भी कामियाब नहीं हुए और बल्लू भी कामियाब नहीं हुआ ठीक है जेज सिंग जू धणाम से नीचे गिरे उन्होंने अपने सनिकों को कहा कि मेरी गर्दन काटके किले में भैको ये बल्लू जीत जाएगा ये बल्लू जीत जाएगा इस गेट के सामने और कहा मेरी च्छाती पर मारो थाकि मैं इस भालों के अंदर भीद जाऊंगा और गेट तूट जाएगा इदर ज्यू छाती पर मारा और हाती ने जो है बचेड मारी बल्लू को बल्लू शहीद होगे गेट तूट गया इदर जहला जेत सिंग चुंडावत जो है उन्होंने सोचा कि यार ये पहले पहुँच जाएगा और कोई सैनिक गर्दन काटने को तयार नहीं था खुद की गर्दन काटके खुद ही फैक दी किले के अंदर चुंडावत सक्तावत सोचने लगे कि हम जीत गए जीत गए लेकिन अंदर देखा कि जेत सिंग की गर्दन पहले से पढ़ी हुई है ओ भाई साब ये जब सीन देखा न तो ये सलीम और उसके साथ में अली कुली बैग दोती पगड़के दीवार फांद के भागे और भागते भागते कह रहे थे कि अबाजान को मैंने कहा था ये मेवाडी सारे सिर्फिरे वो मुझे या मत बेजो और किला इस तरह से अधिकार में कर लिया इन दोनों के बलिदानों को देखते हुए राणा अमर सिंग ने कहा कि अब हरावल का हक अब इन दोनों का होगा इस तरह से उटाले में चमतकार दिखाया मिवाडियों ने अब मुझे बताईए हल्दी गाटी ज़्यादा खतरनाक है या आपको क्या लगता है ये उटाला कमेट बॉक्स में ज़रूर लिखना अभी तो और लड़ाई जारी है अभी इस लड़ाई के बारे में भी बाते करनी है हमको 1648 और 1614 15 श्याबोदिन मुझे खुर्रम खान शाहा जहां एक साल तक मेवाड को परिशान करता है तरास देता है चिक है तो साथियों नहीं कहूंगा आप लाइक करो शेर करो कमेंट करो यह आपका दाइत्व है अच्छा लगता है आपको जरूर सपोर्ट करना चाहिए अच्छे इंसानों को और जो है गंदगी को बाहर निकालने में मदद करनी चाहिए ताकि बच्चे ब्रहम इतना हो अगर बुरा लगता है तो अनलाइक भी कर सकते इट्स अप टू यू लेकिन आपकी जिम्मेदारी बनती है तो आज के लिए इतना ही आपस में लड़ाईया बंद करो और नव बाइ बाइ टेक केर सी यू लेटर गुड नाइट मिलते हैं अगली ग्लास में तब तक के लिए बाइ-बाइ